अवैज शराब परिवहन में लिप्त माफियाओं के खिलाफ जिले में जारी है धर्पकड कारवाई 2100 लीट महुलाहान नश्ट की गई जिसकी कीमत 252,000 रुपे बताई जा रही है राजगर जिले में अवैज शराब परिवहन करने वाले के विरुद्ध अभियान चला कर सिरे से अनकुष लगाने हेतू जिले में समस्त थाना प्रभारियों को निर्देशित किया जा रहा है वहीं अभियान के तहट जिले के थाना माचलपूर्ग शेत्र में ग्राम कालिकावे में दविश देकर 2100 लीट महुआ लहान नश्ट करके एक आरोपी के विरुद्ध मामला दर्ज किया गया पुलिस कप्तान IPS श्री प्रदीप शर्मा, जिला राजगर द्वारा अवेट शराब की धरपकड के संबंध में सम्पूर्ण जिले में अभियान चलाया जा रहा है अभियान के तार्तम्य में अतिरिक पुलिस अधीक शक, राजगर, श्री मनकामना प्रसाद व श्रीमान SDOP महोदे, खिलचीपोर्ग, सुश्री निशा रेड़ी के निर्देशन में थाना प्रभारी माचलपोर्ग, थाना प्रभारी जीरापोर्ग के बल सहित सयुक तीम द् रख कर अपने केट से ले जाने की तयारी में था। उसने जैसे ही पुलिस दल को आते देखा, तो उसी समय शराब की कैनों को उक्त स्थान पर छोड़कर ही मौके से भाग गया। पर बताई जा रही है, उसे जब्तक किया गया। आरोपी के विरुद्ध धारा 34-2, उन्चा से आपकरी एक्ट के तहट अपरात पंजीबतकर विवेचना में लिया गया। फरार आरोपी की तलाश की जा रही है। उप्त कार्यवाही में SDOP खिलचीपूर के निर्देशन मे थाना प्रभारी माचलपूर उप निरीक्षक जितेन रजनारे वा उनकी टीम, थाना प्रभारी जी रापूर, निरीक्षक प्रभाद गौट वा उनकी टीम का विशेश योगदान रहा। देखिए All India News 24-7 के साथ राजगर व्यूरो, वैभाब कुश्कपत की रिपोर्ट थाना प्रभारी माचलपूर के टीम दवार से दवीश दी गई, जिसमें मंगल सी कडियारे पर दवीश दी गई, जहां पर 80 लिटर अवेश राप प्राप्त हुई है, एवं 200 लिटर महुआ लाहां को नस्ट किया गया है, एवं बट्टी को नस्ट किया है, एवं अन्योक् प्राथ्रमांग 25 वटे 22, 14-34 अप्तारी एवं 29 आप्तारीयक के तहट कारवाई की गई है, उक्त कारवाई में थाना जीरापुर एवं थाना माचलपूर की टिम दवारा, मैं को पूर नुमिता निभाट।